उजाला सिगनेश कुलवंती होस्टिकल ने बेश्ट किजनी दिवस के अप्लाक की में कारिकरम कारजन किया गया जिसमें मुख्यापिटी के रूप में जिसमें मेडिकल कॉलेज की डॉक्टर रिचागिरी वा आयूमे के देख डॉक्टर बंकच गुलाटी मौजूद रहे तंगोस्टी के प्रवक्ता के नेफ्रो लॉजिस दॉक्टर यूराज गुलाटी रहे उन्होंने बताया कि 10 प्रतिशत लोग कितनी की बीमारी से ग्रसित हैं अगर प्रारंभिक परिक्षट के बीमारी को पकड़ने और समय रहते हैं विशेशल के डॉक्टर से जान करवां तो हर बीमारी के अंतिम डालेसिस वर ट्रांस्प्लांट की जरूरत पर पहुचने से बच सकते हैं नमस्कार मैं डॉक्टर योगराज गुलाटी कंसल्टें नेफ्रोलोजिस्ट कुल्वंती हॉस्पिल कानपुर आज का ये प्रोग्राम मुनोंने वर्ल्ड किड्नी डे के उपलक्ष में एक संगोष्टी आयोजित करी है जिसमें की आये में के प्रेजिदेंट डॉक्टर पंकच गुलाटी साब और मेडिकल कॉलेज की वाइस प्रिंस पर डॉक्टर रिचागिरी मैम को भी इंवाइट किया था इस साल की वर्ल्ड किड्नी डे की थीम है किड्नी हेल्थ फॉर आल प्रिपेरिंग फॉर दी अनेक्सपेक्टिटिंग दी वल्नरेबल मतलब कोविट के टाइम में जो हमने देखा कि किड्नी के मरीज़ों को अच्छी खासी परिशानी हुई है तो एक ऐसा हम लोग सिस्टम परिबलोप कर सकें कि ऐसे एड़ से के लिए हम पहले सी पृपेर कर सकें और झो लोग ऐत रिसक है जैसे कि डायपोटिक हाई-पसेर किसिंव की उमर जादा है या जिनके परिवार में रिषाद के पिड्नी के बारे मिझा रूप्क कर सकें और अगर किड्नी के दिककत है ग उनकी यूरिन की जाच और क्रियाटिन की जाच कराएं, ताकि जितना जल्दी हम उनकी बिमारी को पकड़ेंगे और उनको डियालेसिस और ट्रांस्प्लांट तक पहुंचने से हम बचा सकते हैं, तो समय पे ध्यान दें, किड्नी की जाच कराएं और रेगुलर डाइट और अ डियालेसिस दो प्रकार के मरीजों में किया जाता है, एक होता है acute kidney injury, जिनका kidney किसी कारण वर्ष खराब हुआ है, तो उनका डियालेसिस को समय के बाद अगर वो कारण ठीक हो जाता है, तो डियालेसिस से भी मुक्ती मिल सकती है, पर अगर जिनकी kidney लंबे समय तक खराब है, उनको dialysis करना है और dialysis से वो सुचारू रूप से अपना जीवन वितीत कर सकते हैं और definitely अगर वो घर में उनके donor है तो transplant के बारे में सोचें क्योंकि transplant के results dialysis से बहुत अच्छे हैं वो अपना जीवन बहुत अच्छा वितीत कर सकते हैं इसमें घवराने की बात नहीं है